Hey guys, welcome to my channel friends, मैं हूँ सरिता, Cook with Sari में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं Veg soup. वही ठंड शुरू हो गया है तो घर पे Soup तो बनेगा ही ना। तो चलिए दोस्तों आज का Soup Recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई या पैन ले लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो स्पून Oil लिया है। पैन को या कढ़ाई को गरम कर देना है। उसके बाद हम इसमें ये दो चम्मच Oil ऐड कर देंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें Butter ऐड करेंगे। Oil के साथ Butter इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि Butter जले ना। तो मैंने Butter ऐड कर दिया। इसको अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। आप चाहो तो सिर्फ Oil का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन Butter से थोड़ा और अच्छा लगेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे गार्लिक लिया है, चॉप गार्लिक, लहसुन को ऐसे मैंने ऐड कर दिया Oil में। उसके बाद चॉप जिंजर, अदरक को भी ऐसे इसमें ऐड कर दिया है। अब अदरक लहसुन को थोड़ा सा ऐसे भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें बाकी के Ingredients ऐड करेंगे। इसमें आप अदरक लहसुन का पेस्ट बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, ऐसे काट के ही यूज़ कीजिएगा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ प्याज, बहुत ही छोटे-छोटे करके काटी हूँ और ये बस एक छोटी प्याज थी उसको मैंने कट किया है। प्याज को भी थोड़ा सा भून लेंगे। प्याज ज़्यादा हो तो उसका फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा, इसलिए प्याज Soup में हमेशा कम रहना चाहिए। चाहो तो आप बिना प्याज के भी Soup बना सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा प्याज ऐड कर दिया है। प्याज थोड़ा भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे Green chilli, हरी मिर्च को भी ऐसे फाइनली चॉप करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम सारे सब्जी ऐड करेंगे। सब्जी में से सबसे पहले हम Beans ऐड करेंगे। Beans को मैंने बहुत ही छोटा-छोटा और ऐसे डिज़ाइन में कट किया है ताकि ये थोड़ा अच्छा दिखे। उसके बाद ऐड करेंगे गाजर। गाजर को भी मैंने इसे छोटा-छोटा करके काटा है। कटिंग मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है Soup का। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे Cabbage ले लिया है। पत्ता गोभी को भी ऐसे छोटे-छोटे करके मैंने कट किया है, देखिए। उसके बाद मटर ले लिया है, तो मटर भी ऐड हो गया है इसमें। उसके बाद सॉल्ट ऐड करेंगे, थोड़ा सा स्वाद अनुसार हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे और इन सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हाई पे ही होना चाहिए। हाई फ्लेम में अब इसको अच्छे से हम सब्जी को अच्छे से पकने देंगे। देखिए ऐसे मिक्स कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो सब्जी अभी थोड़ा-थोड़ा पक रहा है। सब्जी को पूरा नहीं पकाना है, कम से कम सेवेंटी परसेंट ही हमें पकाना है। अब हम क्या करेंगे, इस स्टेज में हम थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऐड करेंगे। आपके पास अगर ब्लैक पेपर ना हो तो काली मिर्च को थोड़ा सा रोस्ट करके उसको अच्छे से कूट के फिर इसमें ऐड कर देना।
सारे सब्जी और ब्लैक पेपर को अच्छे से मिक्स कर देंगे। कलरफुल सब्जी बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो बस हमें इसको सेवेंटी परसेंट तक ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। तो सब्जी हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे वाटर। पानी मैंने यहाँ पे दो कप लिया है। देखिए एक कप डाला, उसके बाद और एक कप पानी ऐड करेंगे। पानी थोड़ा ज़्यादा भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो पानी मिक्स हो गया है। अब हम इसको एक उबाल आने तक वेट करेंगे। जैसे इसका उबाल आ जाए फिर हम इसमें कॉर्नफ्लोर का पानी ऐड करेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर ले लिया है, एक चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिया है। इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे, इसका एक पतला स्लरी बना के तैयार करेंगे। देखिए अच्छे से कॉर्नफ्लोर को हम मिक्स कर देंगे। देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया, जैसे दूध के जैसा ही दिख रहा है। अब इस कॉर्नफ्लोर के पानी को हम Soup में ऐड कर देंगे। ये मैंने कॉर्नफ्लोर पानी को ऐसे Soup में ऐड कर दिया। बस अब हम तुरंत ही इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। जैसे ही कॉर्नफ्लोर के पानी इसमें ऐड होगा तो ये थोड़ा सा गाढ़ा होने शुरू हो जाएगा। अगर आपको थोड़ा और पानी चाहिए तो आप इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद हम फिर से थोड़ा सा ब्लैक पेपर का इस्तेमाल करेंगे। थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऐड कर दिया और ये हमारा Soup तो ऑलमोस्ट तैयार है, लेकिन थोड़ा सा अभी पकाएंगे, उसके बाद हमारा Soup तैयार हो जाएगा। इसको हम कम से कम अभी थोड़ा दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में थोड़ा सा पकाएंगे, उसके बाद हमारा Soup तैयार होगा। अब रेस्टोरेंट जाके इतना पैसा खर्चा करके Soup पीने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। घर पे ही इसी वेजिटेबल से बनाए बहुत ही क्रंची Soup बन के तैयार है दोस्तों। वेजिटेबल्स पूरा गला नहीं है, अच्छे से पक चुका है और लेकिन इसका क्रंचीनेस है, ये बहुत ही क्रंच है। तो ये हमारा Soup तैयार है देखिए। तो अब हम इसको सर्व भी कर लेते हैं। एक बाउल लेंगे, उसमें हम सर्व करेंगे। और ये बाउल में गया गर्मा गर्म क्रंची Soup. देखिए एकदम शाइनी क्रंची बहुत ही बढ़िया बना है। देखिए बहुत ही बढ़िया दिख रहा है ना। तो ये Healthy soup आप घर पे ज़रूर बनाएगा। अब हम थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐसे Soup के ऊपर ऐसे गार्निश करेंगे। आप चाहो तो Soup के एंड में भी, जब बना रहे थे तब एंड में भी आप मिक्स कर सकते हो। तो इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और देखिए वाह बहुत ही अच्छा दिख रहा है ना। तो ये Healthy soup आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब रेस्टोरेंट जाना बंद और घर पे ही खाइएगा Soup. तो देखिए ये Veg soup आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट में तो ज़रूर बताएं दोस्तों। बहुत ही हेल्दी Restaurant style soup है। तो ये Soup आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये अच्छा लगा तो आगे ज़रूर शेयर कीजिएगा।
और अगर मेरे channel पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। तो आज की ये Recipe आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए तो बस इतना ही, फिर हम मिलेंगे एक नए वीडियो में नए Recipe के साथ नए अंदाज में। तो आज के लिए बस इतना ही। See you, tata, bye bye.